दोस्तों बीच मैच में ऐसा क्या हुआ कि दिल्ली कैपिटल्स के हेड कोच रिकी पॉन्टिंग और दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान Rishabh Pant भिड़ गए एम्पायर से, जिसे देख हर कोई रह गया हैरान। जी हां दोस्तों, आपको बता दूं आज दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच आईपीएल का रोमांचक मुकाबला खेला जा रहा है। इस मैच में राजस्थान रॉयल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 186 रन बनाए। आपको बता दूं जब दिल्ली कैपिटल्स की टीम 187 रनों को चेस करने के लिए मैदान पर उतरती है तो उसी समय रिकी पॉन्टिंग देखते हैं कि राजस्थान रॉयल्स के 3 विदेशी खिलाड़ी मैदान पर होते हैं। रिकी पॉन्टिंग एम्पायर से कहते हैं कि विदेशी खिलाड़ी 4 की जगह 3 हैं, इसलिए आप नो बॉल दीजिए। आपको बता दूं इसके बाद एम्पायर पॉन्टिंग को बताते नजर आते हैं कि फील्डिंग के दौरान 4 ओवरसीज प्लेयर से ज़्यादा नहीं रह सकते, लेकिन कम रह सकते हैं। इसके बाद एम्पायर्स आकर पॉन्टिंग को लिखित में दिखाते नजर आते हैं। तो दोस्तों क्या पॉन्टिंग को एम्पायर के साथ ऐसा करना चाहिए था? कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं।